Hello student, S N professional classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आऊँ बेटा अपना accounting for managers की जो सीरीज शुरू की हुई है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का नेक्स्ट पार्ट। तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं आज के सेशन में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीवी अनुपात प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? कंट्रीब्यूशन रेशो, मार्जिनल रेशो, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे बेटा, PV Ratio को, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो को हम कंट्रीब्यूशन रेशो के नाम से भी जानते हैं और मार्जिनल रेशो के नाम से भी जानते हैं। अर्थात इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त दोनों। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ZBB के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो सबसे पहले हमारे को पता होना चाहिए बेटा ZBB किस अवधारणा को बोलते हैं। तो ध्यान रखेंगे ZBB का अर्थ होता है जीरो बेस बजटिंग, शून्य आधार बजट। इसके अंदर ट्रेडिशनल बजट के अंदर जैसे पिछले बजट को बेस मान के नेक्स्ट बजट की गणना की जाती है, वो बिल्कुल भी अप्लाई नहीं होता है शून्य आधार बजट में। ZBB नाम से ही क्लियर हो रहा है, शून्य आधार बजट, इसमें पिछले अनुमानों को सबको शून्य माना जाता है, बिल्कुल नए सिरे से बजट की गणना की जाती है। तो चलिए देखते हैं इसके संदर्भ में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं और हमारे को इसमें से गलत पॉइंट बताना है, गलत कौन सा है। तो सबसे पहले पॉइंट दिया गया है इसमें ZBB zero base budgeting को पीटर ए पायर द्वारा विकसित किया गया था। बिल्कुल ठीक है, पीटर ए पायर ने इसको विकसित किया था। इसके बाद नेक्स्ट है ZBB पारंपरिक बजटिंग की कमजोरियों पर काबू पाता है, यह भी बिल्कुल ठीक है। इसको डी नोवा बजटिंग भी कहा जाता है, यह भी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है ZBB का प्रयोग पहली बार 1982 में जिमी कार्टर द्वारा किया गया था, यह पॉइंट गलत है, यह पॉइंट गलत है। और हमारे को क्वेश्चन की नीड क्या थी, इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही बताना था, गलत पॉइंट कौन सा है। तो इसके अकॉर्डिंगली क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा थर्ड, ZBB जो है पहली बार यूज किया गया था 1962 में, सन 1962 में यूज किया गया था, ना कि 1982 में। 1982 गलत है, 1962 में प्रयोग किया गया था। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना था हमारे को ZBB के संदर्भ में, तो इस, तो इसका जो सही आंसर है थर्ड है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the difference between actual cost and standard cost is known as. वास्तविक लागत और मानक लागत के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? तो इसको विचरण यानी कि वेरिएंस कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, वेरिएंस। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, Which of the following is incorrect, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? विचरण अनुकूल या प्रतिकूल हो सकता है। वेरिएंस में भी फेवरेबल और अनफेवरेबल, बिल्कुल ठीक कथन है। वेरिएंस जो है या तो फेवरेबल होगा या अनफेवरेबल होगा। फेवरेबल कब कहेंगे? जब कैलकुलेशन पॉजिटिव में आएगी, और यदि माइनस में आंसर आएगा तो उसको हम अनफेवरेबल बोलते हैं। इसको नेक्स्ट पॉइंट है material yield variance is a sub variance of material usage variance. सामग्री उपज विचरण, सामग्री उपयोग विचरण का एक उप विचरण है, बिल्कुल ठीक कथन है। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, labour ideal time variance can never be a favourable variance. तो ध्यान रखेंगे श्रम आदर्श समय विचरण कभी भी अनुकूल विचरण नहीं होता है, बिल्कुल ठीक है। आइडियल टाइम वेरिएंस कभी भी फेवरेबल नहीं होता, यह हमेशा एडवर्स होता है, यह भी ठीक है। हमारे को इसमें गलत पॉइंट बताना था, तो थर्ड पॉइंट इस, तो इसके अकॉर्डिंगली जब पहला दूसरा और तीसरा ठीक है, इट मीन्स चौथा पॉइंट गलत है, यही इसका आंसर है। क्या कि ideal time variance is always favourable, favourable नहीं होता, यह अनफेवरेबल होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which formula is used for calculating material mix variance. सामग्री मिश्रण भिन्नता की गणना के लिए किस सूत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है standard price multiply revised standard quantity minus actual quantity. इस फॉर्मूले को जब करेंगे तो क्या कह देंगे, S P into R S Q minus S P into A Q, ऐसे भी आपको दिया हुआ हो सकता है। तो सही आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is incorrect, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है material cost variance के संदर्भ में। तो सबसे पहले दिया हुआ material cost variance किसके बराबर होता है, material price variance plus material usage variance, यह ठीक है। हमारे को बताना है इसके अंदर इनकरेक्ट पॉइंट, पहला पॉइंट बिल्कुल ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा material cost variance जो है बराबर होता है material price variance plus material mix variance plus material yield variance, option number दो भी ठीक है। अब थर्ड ऑप्शन है material price variance, material usage variance plus material mix variance, यह कथन गलत है, हमारे को गलत कथन ही बताना है। तो इसका जो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री आएगा। चौथा बिल्कुल ठीक है, material cost variance किसके बराबर होता है, material price variance plus material revised usage variance plus material mix variance, चौथा ऑप्शन ठीक है। हमारे को इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट थर्ड है, थर्ड इसका ऑप्शन सही आ जाएगा, बाकी एक दो और चार ऑप्शन ठीक है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the difference between actual cost of material and standard cost of material is known as. सामग्री की वास्तविक लागत और सामग्री की मानक लागत के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? तो इसको बेटा material cost variance कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, सामग्री लागत विचरण इसको कहा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, excess working capital is evidence of. कार्यशील पूंजी की अधिकता किसका प्रमाण पत्र है? तो यह आइडियल फंड्स का प्रमाण पत्र है, निष्क्रिय निधि। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not included in cash. निम्नलिखित में से क्या नकदी में शामिल नहीं है? Cash in hand, cash at bank, debenture या नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ऋण पत्र, डिबेंचर्स। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, which ratio is not useful for control and analysis of receivable. प्राप्य के नियंत्रण एवं विश्लेषण के लिए कौन सा अनुपात उपयोगी नहीं है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है औसत भुगतान अवधि। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एवरेज डिसबर्समेंट पीरियड। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, liquidity and profitability are goals for finance manager. वित्त प्रबंधक के लिए तरलता और लाभप्रदता डैश लक्ष्य है, डिफरेंट, सेपरेट, फाइनेंस या कंपीटिंग। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा कंपीटिंग, प्रतिस्पर्धा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, financial management is an art, science, both art and science और नन ऑफ द अबव। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कला और विज्ञान दोनों। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, financial management is administrative process, analytical process, centralised process या ऑल ऑफ द अबव। तो क्या कह रहा है कि वित्तीय प्रबंधन है प्रशासनिक प्रक्रिया, विश्लेषणात्मक प्रक्रिया, केंद्रीकृत प्रक्रिया या ऊपर के सभी। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा all of the above, option number D इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, traditional approach to finance function was evolve. वित्त कार्य के लिए पारंपरिक दृष्टिकोण विकसित किया गया था, यह किस समय अवधि में किया गया था? यह किया गया था 1920 से 1930 के बीच में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, financial decision is related to, वित्तीय निर्णय संबंधित हैं। ऑप्शन दिया गया है अचल संपत्तियों की खरीद से, लाभांश वितरण से, खातों का रख रखाव से या पूंजी संरचना से। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कैपिटल स्ट्रक्चर, पूंजी संरचना से। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, financial management is the application of planning and control functions to the finance function, whose statement is this. वित्तीय प्रबंध वित्त कार्य में नियोजन और नियंत्रण कार्यों का अनुप्रयोग है, यह कथन किसका है? डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है हावर्ड और अपटन का। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, nature of seasonal working capital is, मौसमी कार्यशील पूंजी की प्रकृति कैसी होती है? तो मौसमी कार्यशील पूंजी की प्रकृति बेटा लघु अवधि वाली होती है, शॉर्ट टर्म की होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, फिक्स्ड Working Capital इज, स्थिर कार्यशील पूंजी है क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं कच्चे माल का न्यूनतम स्टॉक, बैंक का न्यूनतम बैलेंस, श्रमिकों का वेतन या ऊपर के सभी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा ऊपर के सभी। ये हमारी फिक्स्ड Working Capital के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, adequacy of working capital required, कार्यशील पूंजी की पर्याप्तता आवश्यक है, किस लिए आवश्यक है? शीघ्र भुगतान करने हेतु, साख वृद्धि हेतु, ऋण जुटाने में सुविधा के लिए या ऊपर के सभी। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊपर के सभी, all of the above. Next प्रश्न है हमारा, ideal ratio of solvency is, solvency का आदर्श अनुपात है एक अनुपात एक, एक अनुपात दो, एक अनुपात डेढ़ या दो अनुपात एक। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, दो अनुपात एक। Ideal ratio of solvency is two ratio one. चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, financial planning is related to, वित्तीय नियोजन संबंधित है किससे? निधियों की प्राप्ति से, निधियों के उपयोग से या उपरोक्त दोनों से या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों से। Financial planning is related to procurement of funds and use of funds. Option number C इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, main functions of financial management are, वित्तीय प्रबंधन के मुख्य कार्य हैं वित्तीय योजना, धन की प्राप्ति, शुद्ध लाभ का आवंटन या ऊपर के सभी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑल ऑफ द अबव, ऊपर के सभी। क्या कह रहा है कि the main functions of financial management are financial planning, procurement of funds, allocations of net profit, all of the above. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर था ऑल ऑफ द अबव था।
नेक्स्ट प्रश्न है डायरेक्ट हमारा डेफिनेशन से संबंधित। Financial management is an area of financial decision making harmonising individual motives and enterprise goals. Who has given this statement? वित्तीय प्रबंधन व्यक्तिगत उद्देश्यों और उद्यम लक्ष्य के बीच सामंजस्य स्थापित करते हुए वित्तीय निर्णय लेने का एक क्षेत्र है। यह कथन किसने दिया है? तो यह कथन वेस्ट और ब्रिघम ने दिया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा Working Capital का क्या मतलब? Working Capital मीन्स कार्यशील पूंजी का क्या अर्थ है? ऑप्शन दिया गया है टोटल ऑफ करंट एसेट्स, नहीं। Excess of current assets over current liability, बिल्कुल ठीक है, यही है। Working Capital का क्या मतलब होता है? Working Capital का मतलब होता है current assets minus current liabilities. तो इसी को थ्योरी की फॉर्म में कह दिया excess of current assets over current liability. Option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चालू देनदारियों की तुलना में चालू परिसंपत्तियों की अधिकता। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं बेटा। नेक्स्ट प्रश्न है calculate working capital if cash rupees fifty thousand, creditors twenty five thousand, debtors two lakh fifty thousand and dividend payable is seventy five thousand. कार्यशील पूंजी की गणना करें यदि नकद पचास हजार रुपये, लेनदार पच्चीस हजार रुपये, देनदार दो लाख पचास हजार रुपये और देय लाभांश पिछहत्तर हजार रुपये है। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं one, two, three and four. देख, ये आज का आपका होमवर्क है स्टूडेंट्स। देखते हैं इस प्रश्न के कितने बच्चे और सबसे पहले कौन बच्चा इस क्वेश्चन का जवाब देता है। अपना जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। इसी प्रकार के अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल के साथ जुड़े और यदि आपने प्रीवियस लेक्चर वीडियो नहीं देखे हैं accounting for managers के, तो हमने उन लेक्चर्स को अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोड किया है, आप उन्हें जरूर देख लें। आपकी सुविधा के लिए उन लेक्चर वीडियो के लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देंगे, आप वहां से भी जाकर उनको जरूर चेक कर लें अपनी बेटर प्रिपरेशन के लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye student and best of luck for your examinations.